हेलो प्रेंट्स, इंकम टेक्स के केसिस की सिरीज में आज जो इशू हम डिसकस करेंगे वो सेक्शन 263 के अंदर जो कमिशनर आफ इंकम टेक्स के द्वरा रिविजन्स की जाती हैं उनको लेकर के हैं आज के टाइम में ये देखने को मिलता है कि प्रिंसिपल कमिशनर आफ इंकम टेक्स सेक्शन 263 का काफी वाइलले इस्तमाल कर रहे हैं सेक्शन 263 मोटे तोर पर ये कहता है कि यदि असेसिंग आफिसर ने कोई असेस्मेंट और पास किया और वो और इरोनियस है और प्रेजिडिशल टूदा रवेन्यू है तो CIT के पास ये पावर है कि वो उस और को रिवाइस करने के लिए देशा निर्देश दे सकते हैं पहली बात फ्रेंट्स जब ऐसे ओर्डर को रिवाइस किया जाता है ये कह करके कि वो और इरोनियस हैं इरोनियस का मतलब गलत हैं तो क्या ऐसे केसिस के अंदर जिस असेसिंग आफिसर ने उस गलत ओर को पास किया है क्या उनके उपर भी कोई एक्शन होना चाहिए क्या असेसि को खाली इस पैरिल पर छोड़ा जा सकता है कि असेसिंग आफिसर ने कोई ओर्डर पास किया और वो ओर्डर जो है वो गलत है अब कमिश्टर उसको रिवाइस कर देता है तो बिना ऐसा कोई प्रावधान हुए बिना कि असेसिंग आफिसर के ओर्डर को रिवा प्रिंसिपल कमिश्टर आफ इंकम टेक्स ने एक रिवीजन के लिए assessing officer को guidelines दी और इस case के अंदर जब tribunal का ये कहना था कि जो रिवीजन किया गया वो as per law नहीं है case बहुत important है case का नाम है Venriable Advertising Private Limited versus Principal Commissioner of Income Tax और ये case 109 ITR Tribunal Short Notes 81 पर रिपोर्ट हुआ Metal Kolkata ITAT की B bench ने decide किया और इस case का judgment 16 January 2024 को आया 263 की रिवीजन के लिए जो में लिंब है Section 263 का वो ये कहता है कि order eronious होना चाहिए और prejudicial to the revenue होना चाहिए तो किन परिस्थितियों के अंदर एक order को गलत माना जाएगा इसके लिए Finance Act 2015 के दौरा 1 June 2015 से ये provision लाया गया कि यदि कोई assessment order बिना किसी inquiry के पास किया जाता है या assessor को कोई claim दिया जाता है जिसमें assessor officer ने कोई inquiry नहीं की या कोई assessment order पास किया जाता है जिसके अंदर जो central board of direct taxes का यदि कोई order है या instruction है या कोई guideline है उसको follow नहीं किया गया तो ऐसी परिस्थिति के अंदर उस order को erroneous कहा जा सकता है जहां तक वो order prejudicial to the revenue है तो कहने का मतलब यह है कि जो finance act 2015 के दौरा बदलाव लाया गया उसके अंदर inquiry के उपर जोड दिया गया कि assessing officer ने कोई claim दे दिया या कोई order पास कर दिया जिसके अंदर उसने inquiry नहीं की तो क्या इसका मतलब यह निकाला जाना चाहिए कि यदि principal commissioner of income tax को यह लगता है कि जो assessing officer ने inquiry किया वो sufficient नहीं है उसको और further inquiry करनी चाहिए थी या उसको किसी matter को किसी और angle से examine किया जाना चाहिए था तो क्या इस अधार पर भी उस order को erroneous कहा जा सकता है तो tribunal का यह कहना था कि खाली यदि CIT एक ऐसी धारना बनाते हैं कि जो assessing officer ने inquiry किया वो sufficient नहीं है उसको कोई और inquiry करनी चाहिए थी या उसको किसी issue को किसी और angle से देखा जाना चाहिए था यदि ऐसी power, unbridled powers commissioner of income tax को दे दी जाएंगी तो इससे कभी भी litigation खतर नहीं होगी और assessment को finality नहीं मिलेगी tribunal का यह भी कहना था कि यदि assessment order detailed नहीं है तो यह नहीं कहा जा सकता कि assessing officer ने inquiry नहीं की यदि CIT को यह लगता है कि कोई inquiry की जानी चाहिए तो CIT को खुद भी वो inquiry करनी चाहिए या assessing officer को यह कहना चाहिए कि वो inquiry करे लेकिन यह उसकी choice नहीं है कि वो inquiry करे या ना करे तो खाली यह कहना कि assessing officer को further inquiry करनी चाहिए थी या किसी issue को किसी और angle से देखा जाना चाहिए था तो ऐसे cases के अंदर 263 की power का use करके उस assessment order को erroneous as to the prejudicial to the revenue नहीं कहा जा सकता friends यह case बहुत important है जहां तक की section 263 के provisions का सवाल है इस case के अंदर यह पता चलता है कि एक order को erroneous कहने के लिए या यह कहने के लिए कि inquiry नहीं की गई कौन सी baseline होनी चाहिए वीडियो के अंत में एक बात फिर में केस का नाम repeat कर रहा हूँ केस का नाम है Veni Rabel Advertising Private Limited versus Principal Commissioner of Income Tax और यह case 109 ITR Tribunal Short Notes 81 पर report हुआ matter Kolkata ITAT की B Bench ने decide किया और इस case का judgment 16 January 2024 को है किया हूँ किया हूँ